गुद मॉनिंग फ्रेंद्स वेलकम गया लक्षर मा आपड़े पुन सन्युजित एटले की री कॉंबिनन्ट डी एने नी रचना केवी रिते थाई एना वी से अभ्यास करियो हतो हवे आजे अपड़े पुन सन्युजित प्रोटीन बराबर एटले के री कॉंबिनन्ट प्रोटीन कई रिते प्राप्त कदी सकाई एना वी से अभ्यास करवाना छे आपने खबर छे विद्यार थिमीत्रो के डी एने ने आधारे आपने छट्ठा चेप्टर मां भढ़ी गया छे के डी एने आधारे मेसेंजर आरे ने आरेने ने आधारे एमिनोएसीड और एमिनोएसीड ने आधारे प्रोटीन निर्माण थाई जो कॉंबिननट डी एने ने नू आपने निर्माण करी सके तो एने आधारे री कॉंबिननट प्रोटीन नू पन निर्माण करी सकाई बराबर तो आ रिते री कॉंबिनन्ट प्रोटीन कही रिते प्राप्त करी सकाई एना विसे आपड़ अभ्यास करवाना छे जहरे विदेसी दियेने उटले इच्छित लक्षण वाड़ो डियेने एने कापी ने कापवा माटे आपने उठसे चक्वापरिये छे रिस्ट्रिक्सन एन्जाइम जे ने आपने बैलोजीकल सीजर कईये छे अथमा आण्विया कातर कईये छे तो आणुएक आतर वडे इच्छित लक्षण वड़ा DNA ना खंड ने कापी ने एने वहक वहक इतले वेक्टर वेक्टर इतले आपने आगड लक्चर मा जो एक वेक्टर तरीके आपने कोन उप्योग करिये छे तोके प्लाजमीड बराबर तो जहरे इच्छित लक्षण वड़ा DNA ने कापी ने एने वेक्टर इतले के प्लाजमीड नी अंदर डाखल करवामा आवे छे तो ए प्लाजमीड तरीके बेक्टेरियान उप्योग थाई छे औने त्यार पछी ए जे बेक्टेरिया छे एने यजमान यजमान इतले ज प्रोटीन उद्पन करवानु छे कारण के रिक्टोम्बिनेंट डियेने छे ए यजमान ना रंगसुत्र नो एक भाग बनी जाई छे औने ए विदेसी डियेने तेनी अंदर बहु गुणित ठाई छे पराबर ओके अवे आरी ते डियेने ने निर्मान तो थाई यो रिक्ट प्रोटीन उद्पन करवानु छे कारण के रिक्टोम्बिनेंट डियेने रिक्टोम्बिनेंट डियेने एने यजमान ना शरी नियंदर अभिव्यक्त थाऊ जरुरु जो अभिव्यक्त थाई तो ज एने अधारे आरे ने अधारे एमिनेसीद ने अधारे प्रोटीन नु निर्मान थासे बराबर एले आजे विदेसी जनिन छे ए इस्ट्रतम चोकस परिस्थिती माज अभिव्यक्त थाई छे अभिव्यक्त थाई ने जो कोई प्रोटीन माटेनों संकेतन आपे द्यान तो एज राखवानों छे के रीक कॉम्बिनेंट आपणे जे डिएने ए रीक कॉम्बिनेंट डिएने त्यार पच्छी अभिव्यक्त यजमानना सरीनी अंदर थाऊ जो ये जो ये येजमानना स्वाद येजमान वनस्पती होई कि येजमान प्राणी होई एनी अंदर जो अभिव्यक्त थाई तो एने आधारे एमिनेसिननु निर्मान थाई अने एने आधारे प्रोटीननु निर्मान थाई तो जो प्रोटीननु निर्मान थाई तो एने आपणे आपने उप्योग करी सक्ये अने पच्छी जुदी जुदी अलगी करण पधतियो नो उप्योग करी तेनू सुद्धी करण करवामा आवे छे कोसो ने सतत सवर्धन माध्यम मा अपणे गुनित करवा मा आवे छे औने वप्रायला माध्यम ने एक बाजुती बार करवा मा आवे छे औने बीजी बाजुती सतत ताजु सवर्धन माध्यम उमेरवा मा आवे छे जेने कारणे कोसो पोतानी देहे धर्मिक्रिते सक्रिय स्वरूपे विस्तारित प्रावस्थामा जड़वाई रहे छे अने आ सवर्धन पद्धती थी मोटा पाये जेव भारनू उत्पादन और इच्छीत प्रोटीन ना वदू उत्पादन माटे उप्योगी छे एटले आरिते विद्ध्यार्थी मित्रों आपणे पुनसंयोचित डिने ने अधारे पुनसंयोचित प्रोटीन नुँ निर्माण करी सक्किये छी हवे विद्ध्यार्थी मित्रों आरिते तैयार थहेला विविद्ध्री कॉम्बिनेंट प्रोटीन नी यादी छे जेनो उप्योग चिकित सिय प्रणाली मा एटले के इलाज करवा माटे उप्योग थाई छे आरिते बायो टेकनोलोजी नी मदत थी गणा बधा आवा रीक कॉम्बिनेंट प्रोटीन बना वेला छे अने एनो चिकित सिय ए इतले के डाक्तरी सार्वार माटे उप्योग थाईलो छे एवा रीक कॉम्बिनेंट डी एने वी से आपड़े चोई ए सवथी पेलू छे इनसूलीन के जे डायाबेटीस नी सार्वार मा वप्याई छे त्यार पच्छी बिजू रीक कॉम्बिनेंट प्रोटीन छे फेक्टर एट के जे हीमोफिलिया ए नी सार्वार माटे वप्याई छे त्यार पच्छी फेक्टर नाइन के जे हीमोफिलिया बी नी सारवार माटे वपराई छे इंटर फेरोनस ए पण एक प्रकार नू री कॉंबिननंट प्रोटीन छे के जे कैंसर एट्स अने केटलाक वाईरस जन्य रोगों नी सारवार माटे वपराई छे त्यार पछे OKT3 जे किदनीनु ट्रांस्प्लांट इतले के मुद्तरप्रिन ना प्रत्यार ओपर ना समय उप्योग मा आवे छे DNS1 के जे सिस्ट्रीक फाइब्रोसिस जिवा रोगनी सारवार माटे वपराई छे बोवाईन व्रुद्धी प्रेरक अंतस्त्राव जे दूधुत्पादन माटे वपराई छे त्यार पछी हिपिटाइटिस बी सपाटिये एंटिजन जे हिपिटाइटिस नी रसी माटे वपराई छे इंटर ल्यूकिन्स के जे भिवित प्रकार ना कैंसर नी सारवार माटे वपराई छे अने एंटि थ्रॉम्बिन 3 के जे रदे रोग धरावती व्यक्तिना क्लोट नी जे थाई छे क्लोट इतले बलडन नुगन थाई जाओ तो इक क्लोट नी सार माटे चकास्त नी करवा माटे एंटि थ्रॉम्बिन 3 नामनो रीक कॉम्बिनन प्रोटीन छे एनो उप्योक थाई छे बराबर तो आ 10 चितलारी कॉम्बिनन प्रोटीन छे आ सीवपन गणा बदा छे परना तमारे एंटि क्यू माटे याद राखवाना